Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और इसके बारे में ना मैंने नियर अबाउट तीन महीने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था कि थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले आ जाएगा। उस टाइम भी वो इन्फॉर्मेशन सही था। अब मैं जो बताने वाला हूँ, अभी आपको पता है बीच में कुछ छुट्टी पे है कोई, मतलब परमिशन के लिए थोड़ा सा डिले हो जाता है, तो वही इन्फॉर्मेशन है, बस ये थोड़ा सा एक दस पंद्रह दिन से आगे गया है। तो मैं बताऊंगा आपको एग्जैक्टली यहाँ पे नोटिफिकेशन कब आने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम के लिए पिछले दो साल से वेट कर रहे हैं। आपको पता है इसका जो एग्ज़ाम हुआ था वो दो हज़ार बाईस के इनिशियल टाइम में हुआ था। अभी लिटरली दो साल इसको हो गए हैं। स्टूडेंट ने पढ़ाई की भी थी, वो भूल भी गए थे, फिर से की, फिर से भूल गए, दो तीन बार रिवीजन भी हो गए, लेकिन अभी वो टाइम आ गया है। अभी जल्द ही इसका नोटिफिकेशन आएगा, मैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये बताने से पहले देखो, अभी SEBI लीगल का रिजल्ट आ गया है। तो ये भी होता है आपका, पता है ना आपको, पुराना जो है वो प्रोसेस एक बार खत्म हो गया है। इसमें टोटल ट्वेंटी फाइव वैकेंसी थी और पूरे इंडिया में ट्वेल्व सिलेक्शन एग्जाम से हुए है। फिफ्टी परसेंट के आसपास सिलेक्शन यहाँ पे जेन्युइन सिलेक्शन है। ये कोर्स के स्टूडेंट्स है और ये इंटरव्यू के है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो मैंने पहले दिया था वही है, उस पर थोड़ा सा एक दो वीक का आगे पीछे हुआ है। तो नोटिफिकेशन जो है वो आने वाला है फर्स्ट या सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल। कल मैंने Telegram चैनल पे भी पोस्ट किया था और इसके लिए मैंने ना तीन जगह से अलग-अलग सोर्सेस से मैंने ये न्यूज़ जो है वो कंफर्म की है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, एक स्टूडेंट का आ, कुछ मतलब किसी ने बता दिया, किसी ने गलत सुन लिया, कुछ ये है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए तीन अलग-अलग इन्फॉर्मेशन से ये जो न्यूज़ है ये कंफर्म किया है। उस टाइम पे भी मैंने तीन सोर्सेज से किया था, अभी मैंने फिर से अलग तीन सोर्सेज से यहाँ पे किया है। और जनरली आपको पता है अभी ना ये जो सारी ऑर्गेनाइजेशन ये बहुत स्ट्रिक्ट हो गई है, जनरल इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं है। इसलिए मैंने, और SEBI का तो मैंने बीच में छोड़ ही दिया था क्योंकि इंटरनल भी उनके काफ़ी सारे डिस्कशन चल रहे थे क्या करना है। तो अभी क्या है, इसका नोटिफिकेशन ये है और ये इन्फॉर्मेशन नियर अबाउट देखो हंड्रेड परसेंट तो कोई नहीं कह सकता ऑन the spot, आपको पता है ये नोटिफिकेशन फाइनल सिलेक्शन हो जाने के बाद भी कभी-कभी कैंसिल हो जाते हैं, ठीक है। तो अभी ये नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट तक सच में है कि first second week of April में नोटिफिकेशन आएगा। बुकिंग जो है आपको पता है उसके बीस पच्चीस दिन एक महीना पहले बुकिंग हो जाए। जैसे बुकिंग हो जाएगी आपको पता है आकाश जाधव सर मुझे बता देते हैं, मैं जब बुकिंग हो जाएगी तब मैं आपको बता दूंगा कि एग्जैक्ट डेट क्या है। और आपको ये भी पता है कि बुकिंग भी चार पांच बार चेंज होती है। Last to last time SEBI का बुकिंग कम से कम पांच बार चेंज हुआ था और जैसे चेंज होगा वैसे बता दूंगा। तो यहाँ पे मेरा जो काम है वो मैसेंजर वाला काम है, यहाँ पे कोई प्रेडिक्शन वाला काम नहीं है, ठीक है। और इसका जो एग्जाम है अगर आप देखेंगे तो forty, forty five days, fifty days तक गैप होता है। तो अगर फर्स्ट और सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में आएगा तो इसका एग्जाम होगा मई एंड में, या आपका जून फर्स्ट सेकंड वीक में यहाँ पे एग्जाम होगा, ठीक है। और इसमें अभी मैं आपको थोड़ा वैकेंसी के बारे में भी बोल देता हूँ। हंड्रेड के आसपास वैकेंसी रहेगी यहाँ पे। देखते हैं अभी क्या है, इन्फॉर्मेशन मिला है।
जब आ जाएगा तब सच का सच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इतना, इतने लेवल तक बताना, आपको पता है RBI ग्रेड बी के बारे में मैंने एग्जैक्टली बताया आपको कब नोटिफिकेशन आया है, वैकेंसी कितनी है, मैंने कम से कम आठ दस बार एग्जैक्ट नंबर बोले हैं, ठीक है। अभी ये हंड्रेड के आसपास है और आपको पता है राउंड फिगर के आसपास आता है, और इसमें जर्नलिस्ट तो आने ही वाला है, ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है। रिसर्च की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, लीगल और आईटी के बारे में पता नहीं है, ठीक है। जैसे मुझे इन्फॉर्मेशन मिला उस तरीके से मैंने बता दिया, जर्नलिस्ट हंड्रेड परसेंट आएगा, रिसर्च के भी चांसेस हैं, आईटी लीगल के बारे में पता नहीं है। तो ये इन्फॉर्मेशन है। अभी ये लेके आपको क्या करना है, आपको पढ़ाई करनी, सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन लेके आप SEBI में ग्रेड ऑफिसर नहीं बनने वाले। ये इसकी पूरी लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में देता हूँ आपको। फेज़ वन के प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर देख लीजिए, phase two paper two, phase two paper one, ये सारा है, मैं इसका लिंक देता हूँ आपको, वहाँ पे जाके एटलीस्ट देख लेना है क्या है, क्योंकि टाइम बहुत कम है, ठीक है। आपको प्रिपरेशन जिन जो लोगों ने किया है, एक दो बार तीन बार रिवीजन किया, वो तो बहुत अच्छे पोजीशन पे है, वो तो अभी कल भी देने को रेडी है। लेकिन जो नहीं है, जो सिर्फ नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन करते रहते हैं, उनको ये एक लास्ट वार्निंग है। अभी इसके बाद तो टाइम ही नहीं, इसके बाद तो डायरेक्टली आप नोटिफिकेशन देखेंगे और फिर आप पूछेंगे कि सर दो हज़ार पच्चीस छब्बीस का कब आएगा। तो ऐसा नहीं करना। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये ऐसा नहीं है कि ये मजाक नहीं है। मैं 2000, आपको पता है 2012 से हूँ इस गेम में, 2012 से। तो 2012 था, मैं 15 16 बोलता था तो मुझे बहुत दूर लगता था, अभी 24 आ गया है, ठीक है। तो ये सारा है यहाँ पर, आपको इसके लिंक देता हूँ मैं, वो करना है और इमीडिएटली पढ़ाई स्टार्ट कर देनी है। अभी इसमें ये नहीं पूछना है कि सर फिर RBI का भी आ गया, दोनों की तैयारी कैसे करें। मतलब अभी बताया आपको ये प्रॉब्लम कितना अच्छा है कि 10-10 नोटिफिकेशन आ गए कि किसकी तैयारी करूँ। अभी पता है मेरे पास 4-5 स्टूडेंट ऐसे कि जिनके पास 4-4 5-5 जॉब है, कि अभी क्या करें। वो प्रॉब्लम कितना अच्छा है, प्रॉब्लम भी ऐसा होना चाहिए उसमें मज़ा आना चाहिए, करेक्ट है। सर RBI का भी जॉब है, SEBI का भी है, NABARD भी है, आईएफएससी, बताओ कौन सा ज्वाइन करूँ। तो ऐसा प्रॉब्लम आना चाहिए। तो ये वैसा प्रॉब्लम है, दोनों नोटिफिकेशन आसपास ही रहेंगे, दोनों कर सकते तो दोनों कीजिए, अगर एक कर सकते तो एक कीजिए। अच्छा है ना यार, नोटिफिकेशन आ रहा है, अदरवाइज 2 साल से तो लोग वेट कर रहे हैं। हम्म? तो चलो, सबके लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है और मैं होप कर रहा हूँ, क्योंकि इतना आके बड़े लेवल पे यूट्यूब पे बोलना बहुत रिस्की होता है, आपको पता है, क्योंकि लोग फिर कुछ भी बोलना चालू कर देते हैं। लेकिन मैं अभी उसके ऊपर चला गया हूँ, क्योंकि अब तक मैंने कम से कम 150 बार ऐसे प्रेडिक्शन किए हैं और 90% से ज़्यादा टाइम वो सही आए, इसलिए अभी मुझे उस चीज़ का डर नहीं लगता। लेकिन स्टिल वो क्योंकि स्टूडेंट मेरे वो एक एक वर्ड को बहुत, मतलब हम बोलते हैं ना, एक अच्छे से उसको कंसिडर करके उस पर बिलीव करके पढ़ाई करते हैं। तो इसलिए मैंने टे-, कल Telegram पे पोस्ट किया था, लेकिन मैंने इसलिए एक दिन मांगा था कि यार मैं और 2-3 जगह से वेरीफाई करता हूँ और आपको बताता हूँ, ठीक है। अभी आप पढ़ाई के लिए लग जाइए। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examination.